हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट कुछ लेक्चर्स से हम बेसिक यूनिट पे डिस्कस कर रहे थे, जिस टॉपिक का नाम था सेल द बेसिक और फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। ये चैप्टर हमने पूरा कंप्लीट नहीं किया। बहुत सारे बच्चों को इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशंस भी है और लोअर क्लासेस में आपने बहुत सारा ये इसमें पढ़ रखा है, ठीक है। एक बार फिर उसको रिवाइज़ करेंगे जब हमारे ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होंगे या फिर स्टिल ऑनलाइन क्लासेस रहेंगे, तो हमारे जो कोर सब्जेक्ट के टॉपिक्स है, कोर टॉपिक्स, वो कंप्लीट होने के बाद उस चैप्टर को हम फिर से एक बार रिवाइज़ करने की कोशिश करेंगे। कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे और बाद में डायरेक्टली उसको स्किप करके आज जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं, आज पहला लेक्चर है इस टॉपिक का, वो है tissue, plant and animal tissue. Tissue chapter पर हमको आज डिस्कस करना है, जिसमें हमको plant tissue भी देखना है और एनिमल टिश्यू के बारे में भी डिस्कशन करना है। ओके, संडे टू संडे जितना भी हमारा पोर्शन होगा उस हिसाब से एमसीक्यूज का टेस्ट होगा और जब ऑफलाइन क्लासेस होंगे, जब थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स पे भी हम उस पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो आज जो मुझे टॉपिक डिस्कस करना है वो है टिश्यू चैप्टर, जिसका मैं आज इंट्रोडक्शन आपको डिस्कस करूंगा। ओके, जैसे मैंने कुछ लेक्चर्स पहले बेसिक जब मैंने लेक्चर्स लिया था तो उसमें मैंने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिस्कस किया था, टिश्यूज़ के बारे में डिस्कस किया था, ऑर्गन सिस्टम के बारे में भी डिस्कस किया था। लास्ट कई लेक्चर्स में हमने फंडामेंटल यूनिट सेल देखा था। ओके, अब ये जो पर्टिकुलर सेल है ये स्पेसिफिक फंक्शंस परफॉर्म करता है। सेल के अंदर बहुत सारे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म होती है। मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म होने का मतलब क्या है? हमारे जो सेल होते हैं इस सेल में कंटिन्यूसली केमिकल रिएक्शंस होते रहते हैं। बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स अलग-अलग मेटाबॉलिक एक्टिविटी का परफॉर्मेंस करते रहते हैं। बहुत सारे चीज़ों का सिंथेसिस होता है, बहुत सारी चीज़ों का ब्रेकडाउन्स होता है। मतलब सेलुलर लेवल पे कंटिन्यूसली मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ चलते रहती है। तो एक सिंगल सेल बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है। इस सिंगल सेल के जैसे बहुत सारे सेल हमारे बॉडी में होते हैं। तो मल्टीपल सेल ग्रुप के फॉर्म में सिमिलर फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं और उनका स्ट्रक्चर कॉमन हो चुका है मल्टीपल सेल का, तो उस पर्टिकुलर सेल के ग्रुप को ही हम टिश्यू कहेंगे। Okay, the team of workers मतलब क्या कि एक पर्टिकुलर फंक्शन है बॉडी का, उस फंक्शन को बहुत सारे सेल एक जैसे सेल सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। इस टाइप के सेल को और इस टाइप के फंक्शंस को ग्रुप में काम करने की वजह से और कॉमन स्ट्रक्चर डेवलप होने की वजह से इस ग्रुप ऑफ सेल को बच्चों हम टिश्यू ऐसा कहते हैं। ओके, अब ये जो पर्टिकुलर टिश्यू है ये स्पेसिफिक टिश्यू ऑर्गन्स के फॉर्मेशन करेंगे।
मतलब डिफरेंट टाइप के टिश्यूज मिलके क्या करेंगे, ऑर्गन सिस्टम्स को और ऑर्गन्स को डेवलप करेंगे। जैसे हमारे मस्कुलर टिश्यू है, उन्होंने हार्ट को बनाया है, दिल को बनाया है, ओके। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे जो इपिथेलियल टिश्यूज़ है, इपिथेलियल टिश्यूज़ ने जो सरफेसेस होते हैं बॉडी के वो बनाया है। नर्वस टिश्यू ने हमारा नर्वस सिस्टम बनाया है। ऐसे प्लांट्स के अंदर भी स्पेसिफिक टिश्यूज़ होते हैं जो ख़ास फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए रिस्पॉन्सिबल्स होते हैं, ओके। तो टिश्यू में बेसिकली दो टाइप के टिश्यू हमको आज डिस्कस करना है, एक है plant tissue और दूसरा है एनिमल टिश्यू, जिसमें मैं आज के टॉपिक में कोरली plant tissue के बारे में ज़्यादा डिटेल डिस्कस करूंगा। उसके बाद वन बाय वन हम एनिमल टिश्यू के बारे में भी डिस्कस करेंगे। Plant tissue का जो पोर्शन है वो इतना ज़्यादा लेंदी नहीं है, बट एनिमल टिश्यू का क्लासिफिकेशन थोड़ा सा किसी कदर ज़्यादा है as compare to plant tissue, ठीक है। होप आप लोगों को मेरी लैंग्वेज अच्छे से समझ आ रही होंगी। अगर आपको नहीं समझ रहा है तो आप कमेंट करके ग्रुप में या फिर पर्सनल में मैसेज सर को कर सकते हैं और उस हिसाब से आप आपकी जो भी क्यूरीज है वो आप शेयर कर सकते हैं, ताकि हमको भी, हमको आसानी हो, आपको क्या पढ़ाना चाहिए, किस तरीके का कितना डीप नॉलेज देना चाहिए, ये भी हमको in accordance with your interest हमको मॉडुलेट होते आए, ठीक है। तो आज हम जो टॉपिक डिस्कर, डिस्कस कर रहे हैं वो है plant tissue. अब देखिए ये तीन पैरामीटर में हमको स्टडी करना है टिश्यू की, ठीक है। अब plant tissue है, plant tissue के टाइप्स कितने हैं? Plant tissue के बेसिकली दो टाइप है, ओके। पहले हम plant tissue का क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। Plant tissue में बेसिकली दो टाइप है। दो टाइप कौन से है? एक है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, एक है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और दूसरा है permanent tissue, okay. Meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic tissue एक खास है और परमानेंट टिश्यू एक खास कैरेक्टर रखता है, ठीक है। अब मेरिस्टेमेटिक टिश्यू किसको बोलेंगे? ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को मैं फोकस करूंगा। Meristematic tissue, the tissue which is having capacity to divide, ऐसे टिश्यू जिसमें डिवीजन की क्षमता होती है, जिसमें डिवाइड होने की क्वालिटी होती है। जबकि परमानेंट टिश्यू ये स्पेसिफिक स्ट्रक्चर डेवलप करते हैं और कांस्टेंट सेम स्टेज में होते हैं, इसलिए इसको परमानेंट टिश्यू में कहूँगा। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू डिवाइड होकर नए सेल्स बनाते हैं और वो नए सेल अगर प्रॉपर स्ट्रक्चर डेवलप करते हैं तो वो कन्वर्ट हो जाते हैं परमानेंट टिश्यू में, या फिर अगर वो परमानेंट टिश्यू में कन्वर्ट नहीं होते हैं तो स्टिल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू रहकर कंटिन्यूएशन करते हैं नए सेल का, ठीक है। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ऐसे टिश्यू है जिसमें डिवीजन की क्षमता होती है, ठीक है। अब ये जो पर्टिकुलर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के हम टाइप्स देखेंगे तो दो टाइप के मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं in accordance with their location. Location के हिसाब से परमानेंट टिश्यू के दो टाइप है, सॉरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के दो टाइप है। परमानेंट टिश्यू हम बाद में देखेंगे, अभी हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अगर देखते हैं तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में दो टाइप के टिश्यू है। uh, एक है अपाइकल मेरिस्टेम, अपाइकल मेरिस्टेम और दूसरा है लैटरल मेरिस्टेम, ठीक है, अपाइकल मेरिस्टेम और दूसरा है लैटरल मेरिस्टेम। अब ये जो लैटरल मेरिस्टेम है, लैटरल मेरिस्टेम को हम कॉर्क भी बोल सकते हैं, लैटरल मेरिस्टेम को हम कॉर्क भी बोल सकते हैं। ओके, अब ये जो, अ, अ, टिश्यू के टाइप्स है अपाइकल मेरिस्टेम और लैटरल मेरिस्टेम, ये उनके लोकेशंस के हिसाब से है। कैसे? अपाइकल मेरिस्टेम का जो लोकेशन है, ठीक है, अपाइकल, अ, मेरिस्टेम का यहाँ पर लिखता हूँ मैं, अपाइकल मेरिस्टेम, तो ये टिप्स, टिप्स के जो रीजन है, टिप्स कौन से, अ, जैसा कि स्टेम का टिप्स हो सकता, लीफ का टिप हो सकता, ठीक है, जो हमारे टिप्स के पार्ट है, मतलब सरफेस के, मान लो ये स्टेम है, स्पेसिफिक स्टेम, ओके, अ, मेरा ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है बच्चों, फिर भी आप एडजस्ट कर लो, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, ठीक है, ये हमारा स्टेम है, ओके। तो इस टाइम का जो ऊपर का ग्रोइंग रीजन है, ये वाला जो रीजन है, ये ग्रोइंग रीजन पर जो सेल्स होते हैं, इस ग्रोइंग रीजन्स पर जो सेल्स होते हैं, इन सेल ही को हम क्या बोलते हैं, अपाइकल मेरिस्टेम, ओके। अब ये सेल जैसे डिवाइड होंगे उस हिसाब से साइज बढ़ेगा इस पर्टिकुलर स्टेम का, ओके। और दूसरा है, अ, lateral meristem. Lateral meristem, lateral meristem की जो पोजीशन होंगी वो मिडल पोजीशन होंगी हमारे पर्टिकुलर, अ, स्टेम की, और ये बार्क के पीछे होंगे, मतलब बार्क का जो रीजन होता है और, अ, मतलब, अ, जिसको बोल सकते हैं हम, हमारे जो स्टेम है, स्टेम के सराउंडिंग के जो सेल्स होते हैं उसके पीछे बिल्कुल यहाँ पर ये पर्टिकुलर टाइप के अपाइकल मेरिस्टेम होते हैं, और ये अपाइकल मेरिस्टेम गिर्द, गिर्द का ग्रोथ करते हैं, मतलब जो, अ, हमारे स्टेम की जो थिकनेस होती है, ये थिकनेस को बढ़ाने के लिए ये, अ, लैटरल मेरिस्टेम रिस्पॉन्सिबल होते हैं। As the name indicate, lateral meristem मतलब जो लैटरल साइड में होंगे। Lateral side is nothing but a middle position, ठीक है। एंटीरियर होता है जो फ्रंट होना, सामना, अ, सामने का हिस्सा है, पोस्टीरियर मतलब बैक साइड का, लैटरल मतलब मिडल साइड का, neither anterior neither posterior, neither dorsal neither ventral, मतलब मिडल पोजीशन। तो यहाँ पर जो मिडल पोजीशन में जो टिश्यू होते हैं बच्चों, उसको हम बोलते हैं लैटरल मेरिस्टेम। लैटरल मेरिस्टेम ये गिर्द बढ़ाएँगे और अपाइकल मेरिस्टेम ये हाइट बढ़ाएँगे हमारे प्लांट की, ओके। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के दो टाइप हो गए, एक है अपाइकल मेरिस्टेम और दूसरा है लैटरल मेरिस्टेम, ओके। अब ये जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है उनकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की कैरेक्टरिस्टिक फीचर कुछ ऐसी है कि इस टिश्यू में मेटाबॉलिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होंगी, higher metabolic activity, higher metabolic activity होंगी, वो उसमें भी सबसे ज़्यादा जो एरिया है जहाँ पर मेटाबॉलिक एक्टिविटी होंगी वो है न्यूक्लियस, न्यूक्लियर रीजन।
न्यूक्लियर रीजन में क्यों होंगी? क्यों तो यहाँ पर माइटोसिस होगा, सेल डिवीजन होगा, सेल डिवीजन में न्यूक्लियर डिवीजन होगा, क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन होगा, तो कंटिन्यूअसली मेटाबॉलिक एक्टिविटी तो होना ही है, ठीक है। वैक्यूल इज एब्सेंट, जो वैक्यूल होता है ये वैक्यूल इसमें एब्सेंट होगा। वैक्यूल जो प्लांट सेल में ऑस्मोरेगुलेशन का काम करता है, वाटर सॉल्ट बैलेंस करने का काम करता है प्लांट सेल में, और बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट्स को ये क्या करता है, सेव करके रखता है ये पर्टिकुलर वैक्यूल। तो यहाँ पर वैक्यूल भी नहीं होगा, एब्सेंट होगा ऑलमोस्ट, ठीक है। और जो सेल मेम्ब्रेन है वो थिन होंगी, थिन सेल मेम्ब्रेन, जो सेल मेम्ब्रेन होंगी वो बहुत ज़्यादा थिन होंगी, ठीक है। मतलब जो नॉर्मल सेल है उससे थोड़ा सा हटके ये सेल होगा। इसके पीछे रीज़न ये है कि इन सेल को डिवाइड होना है कंटिन्यूसली, इन सेल को क्या होना है बच्चों, डिवाइड होना है, ओके। अब ये जो पर्टिकुलर मेरिस्टेम है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के लोकेशन जैसे मैंने अभी बताया, लीफ का जो टीप है और स्टेम का टीप है और रूट के टिप्स का रीजन है जहाँ पर सेल डिवीज़न हो रहा है ख़ास तौर पे, तो ऐसे जगह पर ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होंगे और लैटरल पोजीशन पे भी होंगे, लैटरल मेरिस्टेम और कॉर्क, ठीक है। तो ये लैटरल मेरिस्टेम में भी ये यहाँ पर सेल हो सकती है, जिसको मैं लैटरल मेरिस्टेम जो लैटरल पोजीशन पे होंगे, जिसको हम कैम्बियम भी बोल सकते हैं, ठीक है। लैटरल पोजीशन पे क्या होंगे, कैम्बियम होंगे, जिसको लैटरल मेरिस्टेम भी बोलते हैं हम, यहाँ पर ऊपर मैंने मेंशन किया हुआ हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने plant tissue के कैटेगराइज किए, तो हमको समझ में बात ये आई कि प्लांट के बेसिकली दो टाइप के टिश्यू होते हैं, एक होता है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और दूसरा होता है परमानेंट टिश्यू। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ऐसे टिश्यू होते हैं जिनमें सेल डिवीज़न की क्षमता होती है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में बेसिकली दो टाइप के मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हुए, एक है अपाइकल मेरिस्टेम और दूसरा है लेटरल मेरिस्टेम, ठीक है। उसके बाद परमानेंट टिश्यू है, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ मुझे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ही के बारे में आपको बताना था, ठीक है। आ, हमारी जो आईसीएसई की बुक्स है उसमें जो थ्योरी है उसको एक बार अच्छे से देखना है। अगर कुछ क्यूरीज होते हैं तो आपको ग्रुप में क्वेश्चन करना है, या फिर आप क्वेश्चन करिए, उस पर भी मैं आपके डाउट इसके हिसाब से मैं लेक्चर एक और बनाऊंगा। जो भी बच्चों को डाउट नहीं, डाउट क्लियर करने के लिए ख़ास मैं एक लेक्चर उसमें डेवलप करूंगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.